हेलो गाइस, इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे आपका joins का कंसेप्ट। यार देखो, joins का कंसेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब आपके हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, उसके साथ साथ आपके जितने भी कॉलेज लेवल एग्जाम्स होते हैं, जैसे कि आपके सेशनल, universityexam, उनके साथ साथ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यार ये आपका interview के लिए। जब भी कोई कंपनी डीबीएमएस का कंसेप्ट कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछेगी तो यार वो joins के ऊपर तो पक्का आएगी। मतलब joins का कंसेप्ट, इसके बाद sql वाला कंसेप्ट और एक है इसमें नॉर्मलाइजेशन कंसेप्ट। यार ये टॉपिक्स कुछ इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, मतलब हर कंपनी प्रेफर करती है इन सबको पूछना। तो यार joins का कंसेप्ट बहुत ध्यान से समझेंगे और मैं काफी मतलब आराम आराम से और काफी आपको तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा, जिससे कि आपको आसानी से हर joins का कंसेप्ट क्लियर हो जाए कि हम हर ज्वाइन में काम करते कैसे हैं। ठीक है, तो यार सबसे पहले तो बात आती है कि ज्वाइन होते क्या हैं। यार joins basically joins are used to combine the data of more than one table। मतलब अगर मुझे एक से ज्यादा टेबल एक से ज्यादा टेबल के डेटा को ज्वाइन करना है, मर्ज करना है, तो यार वहां पर मैं आपका ज्वाइन कंसेप्ट यूज करता हूं। अब बात आती है ऐसी क्या जरूरत आई जब मुझे एक साथ टेबल के डेटा को ज्वाइन करना पड़ा। यार अलग अलग टेबल से अपना अलग अलग काम कर लो, ऐसी हमें क्यों जरूरत पड़ी? देखो बताता हूँ गाइस, let suppose आपकी दो टेबल है, कोई एक टेबल है आपकी स्टूडेंट, जहां पर आपको रोल नंबर दिया हुआ है, नेम है एंड एड्रेस है, और एक है यार आपकी कोर्स टेबल, जहां पर आपकी कोर्स की आईडी दी हुई है, कोर्स का नेम है एंड रोल नंबर है। अब भाई let suppose student में one two three four A B C D P Q R S T U V W X Y Z A, let suppose one zero one, one zero two, one zero three, O S, D B M S and C N. और भाई let suppose यहाँ पे रोल नंबर मान लेते हैं वन टू वन। ठीक है, तो गाइस स्टूडेंट वाली टेबल आपकी डिनोट कर रही है कि इसमें आपका स्टूडेंट का रोल नंबर, स्टूडेंट का नेम एंड स्टूडेंट का एड्रेस होल्ड है। और कोर्स मतलब यार कोर्स वाली टेबल बता रही है कि कौन से स्टूडेंट ने कौन से कोर्स में रजिस्टर करा हुआ है, course I D, course name and roll number. अब let suppose कोई मेरे से बोलता है कि मुझे उस स्टूडेंट का नेम चाहिए जिसका एड्रेस पी क्यू आर है, तो यार मुझे स्टूडेंट का नेम भी इस वाली टेबल में है और स्टूडेंट का एड्रेस भी इस वाली टेबल में है, तो मैं सिंपली इस टेबल से आसानी से डेटा को निकाल सकता हूँ। बट अगर मुझे कोई ऐसे बोले कि यार मुझे उस बच्चे का नाम चाहिए जिसने ऑपरेटिंग सिस्टम में एनरोल करा हुआ है, तो यार अब स्टूडेंट का नेम तो इस वाली टेबल में है और जो कोर्स की डिटेल्स हैं, भाई कौन सा कोर्स है, कौन से कोर्स की आईडी है, वो सब आपकी इस वाली टेबल में है। तो यार जब मुझे डेटा को निकालना है इस वाली टेबल से। भाई निकालना मुझे क्या है फाइनली, स्टूडेंट का नेम, वो तो आपका इस वाली टेबल से निकलेगा, बट मुझे चेक करना है कि उस बच्चे ने ओ एस में रजिस्टर करवाया या नहीं करवाया है, तो वो चेक करूंगा मैं गाइस यहाँ से। तो जब मुझे बेसिकली एक से ज्यादा टेबल की जरूरत पड़ती है अपने आउटपुट लाने के लिए, तो गाइस वहां पे मैं कंसेप्ट यूज करता हूँ आपका ज्वाइन का। मतलब जब भी मुझे अपने डेटा को एक से ज्यादा टेबल से फैच करना होगा, मुझे अपने डेटा को निकालने के लिए एक साथ टेबल की जरूरत पड़ेगी, तो गाइस मैं वहां पर उन टेबल्स को पहले ज्वाइन करूंगा, then अपने डेटा को आसानी से वहां से फैच कर सकता हूँ। अब आप बोलोगे यार कि कोई ऐसा तरीका नहीं है कि हम बिना ज्वाइन के इन क्वेश्चंस को कर दें। है बिना ज्वाइन के यार एक कंसेप्ट है आपका सब क्वेरी का। ये कंसेप्ट यार आपका sql में आएगा। बेसिकली ये है क्या, जैसे आपको पता होगा हम प्रोग्रामिंग में एक चीज लिखते हैं नेस्टेड लूप्स, उसमें क्या होता है, हम एक के अंदर एक, एक के अंदर एक लूप लगाते रहते हैं। ऐसी आपकी सब क्वेरी है, मतलब हम एक के अंदर एक, एक के अंदर क्वेरी लिखते हैं, उसको आप सब क्वेरी बोल सकते हो या फिर आप नेस्टेड क्वेरीज भी बोल सकते हो। ठीक है, मैं किसी भी ज्वाइन वाले क्वेश्चन को जहां पर मेरा ज्वाइन लगेगा मैं वहां पर यार आपका सब क्वेरी या फिर नेस्टेड क्वेरी भी लगा सकता हूं। बट हम जनरली सब क्वेरी और नेस्टेड क्वेरी इसलिए नहीं लगाते क्योंकि यार जब मैं कोई क्वेरी बार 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 लिखता हूं और मुझे नेस्टेड लिखनी पड़ती है तो यार वो चीज ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाती है। तो क्योंकि ये चीज कॉम्प्लेक्स है और ज्वाइन वाला कंसेप्ट बहुत ईजी है, तो इसलिए मैं जनरली ज्वाइन वाला कंसेप्ट यूज करता हूँ। अब आपके दिमाग में एक चीज चल रही होगी कि भैया आपने अभी पिछले लेक्चर में एक टॉपिक पढ़ाया था कार्टेशियन प्रोडक्ट, उसमें भी तो हमने दो टेबल का डेटा को ज्वाइन करा था, तो हम वो क्यों यूज करते? बिल्कुल सही क्वेश्चन है यार। एक्चुअली बात क्या है, अगर मैं ज्वाइन की डेफिनेशन की बात करूं तो वो है यही cross product plus some condition, यही है ज्वाइन आपका। आपका क्रॉस प्रोडक्ट तो करेंगे ही करेंगे, जितने भी आपके joins पढ़ेंगे हम हर ज्वाइन में क्रॉस प्रोडक्ट तो होगा ही होगा, बट उसके साथ हम कुछ कंडीशन दे देंगे। इसका मतलब क्या है, आपने यहाँ देखा होगा अगर लेट सपोज कोई दो टेबल हैं, एक है टेबल ए एक है टेबल बी, इसमें आपकी एम नंबर ऑफ रोज हैं एंड इसमें आपकी एन नंबर ऑफ रोज हैं। जब मैं इन दोनों का सिंपल आपका क्रॉस प्रोडक्ट अप्लाई करता हूं तो यार आपको एक आउटपुट टेबल मिलती है लेट सपोज सी, उसमें आपकी एम एन रोज होती है। ठीक है, उसमें हम करते क्या है, लेट सपोज यहाँ पे आपके रोल नंबर हैं कुछ वन टू थ्री और इस वाली टेबल में कुछ रोल नंबर हैं वन टू, तो मैं इस वाली रो की इन सबसे मल्टीप्लाई करता हूं, then इसकी इन सबसे मल्टीप्लाई करता हूं, then इनकी इन सबसे करता हूं। इस वजह से आपकी आउटपुट में जो नंबर ऑफ रोज आती है वो m into n number of rows आती है। अब आप मुझे एक बात बताओ, रोल नंबर वन अगर यहाँ पर ओ एस में रजिस्टर है, ठीक है, तो जब मैं इस रोल नंबर वन वाली रो की इस दूसरी रो से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या मुझे कुछ फायदा होगा? कभी भी कुछ फायदा नहीं होगा भाई। यहाँ पे तो रोल नंबर वन दिखा रहा है कि रोल नंबर वन का नाम ए है, उसका एड्रेस पी क्यू आर है, और यहाँ पे दिखा रहा है कि रोल नंबर टू आपका डी बी एम एस में एनरोल है। तो यार जब यहाँ पर रोल नंबर वन है तो मैं उसकी मल्टीप्लाई रोल नंबर टू से कर क्यों रहा हूँ? वो तो मेरे लिए वेस्ट है ना भाई, उसका तो कोई फायदा नहीं है। तो बेसिकली ये एक लिमिटेशन है आपकी क्रॉस प्रोडक्ट की। जब हम सिंपल क्रॉस प्रोडक्ट अप्लाई करते हैं तो एक लिमिटेशन है कि मुझे वहां पर एक्स्ट्रा नंबर ऑफ रोज फालतू में मिलती हैं। तो यार उस चीज को बचने के लिए मैं आपका ज्वाइन वाला कंसेप्ट यूज करता हूँ। आपके बहुत सारे joins हैं जहां पर आपके क्रॉस प्रोडक्ट प्लस कुछ कंडीशन लगाएंगे एंड then आपकी ये वाली चीज आसानी से वहां से टैकल हो सकती है। उसके साथ एक और लिमिटेशन है, जैसे यहाँ पे रोल नंबर दोनों में कॉमन है, तो जब कार्टेशियन प्रोडक्ट करने के बाद आपका आउटपुट आता है तो यार उसमें भी ये रोल नंबर आपका दो बार आता है, मतलब रोल नंबर वाला कॉलम आपका आउटपुट में दो बार आएगा। क्यों भाई? जब रोल नंबर तो दोनों में सेम है ना भाई, इस टेबल में उस रोल नंबर मतलब उस बच्चे की डिटेल्स हैं और ये टेबल बता रही है कि उस रोल नंबर के बच्चे ने कौन से कोर्स में एनरोल करा हुआ है, तो मैं उस रोल नंबर को दो बार लिख क्यों रहा हूँ? तो एक ये भी लिमिटेशन है और ये चीज भी आपका जनरल कंसेप्ट ओवरकम करता है, ठीक है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि बेसिकली हम सिंपल आपका क्रॉस प्रोडक्ट या फिर कार्टेशियन प्रोडक्ट अप्लाई क्यों नहीं करते हैं। और आपको कई जगह मिलेगा यार, आपको कई जगह जो ये क्रॉस प्रोडक्ट वाला कंसेप्ट है ये आपको कई जगह क्रॉस ज्वाइन के नाम से मिलेगा। कंफ्यूज मत होना यार, क्रॉस ज्वाइन बिल्कुल सेम है कार्टेशियन प्रोडक्ट का ही, मतलब कार्टेशियन प्रोडक्ट का ही दूसरा नाम बोल सकते हो एक क्रॉस ज्वाइन, जिसको वे आपके ज्वाइन वाले कंसेप्ट में पढ़ाते हैं। बट एक्चुअली मैंने आपको बता दिया है कि वो कंसेप्ट है आपको क्रॉस प्रोडक्ट का, जिसकी लिमिटेशन क्या है, जिसको ओवरकम करने के लिए हम आपके different types of join use करते हैं, ठीक है। अब बात आती है यार कौन कौन से ज्वाइन है जो जो हम पढ़ेंगे। तो यार ज्वाइन है आपके, एक है natural join, one of the most important join है यार ये। एक है आपका आउटर ज्वाइन, एक है आपका इक्यू ज्वाइन एंड एक है आपका सेल्फ ज्वाइन। जो आपके आउटर ज्वाइन है ये भी आपके तीन तरह से हैं, एक है आपका लेफ्ट आउटर ज्वाइन, एक है आपका राइट आउटर ज्वाइन एंड एक है आपका फुल आउटर ज्वाइन, ठीक है। तो यार ये कुछ अलग अलग तरह के कंसेप्ट्स हैं, अलग अलग तरह के joins हैं जो हमें आगे के लेक्चर्स में पढ़ने हैं। तो यार मुझे बेसिकली आपको इस वीडियो में सिंपल एक इंट्रोडक्शन देना था कि ज्वाइन हम यूज क्यों करते हैं और जो हम ज्वाइन यूज कर रहे हैं उसको हम कार्टेशियन प्रोडक्ट की तरह क्यों नहीं यूज करते, कार्टेशियन प्रोडक्ट की क्या लिमिटेशन थी जिसकी वजह से हम ये अलग अलग तरह के joins पढ़ेंगे। ठीक है, तो यार नेक्स्ट लेक्चर से हम आराम आराम से एक एक करके joins को ध्यान से समझेंगे, जिससे वो बिल्कुल आसानी से क्लियर हो जाए। क्योंकि यार मैंने आपको बता दिया ये कंसेप्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर कंपनी हर एग्जाम्स में यार ये कंसेप्ट बहुत ज्यादा पूछा जाता है। ठीक, तो यार नेक्स्ट लेक्चर से एक एक ज्वाइन को ध्यान से समझेंगे कि आपका natural join, outer join, equi join, self join काम कैसे करते हैं। ठीक है, तो यार इस वीडियो में इतना रखते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए यार आप इस वीडियो को Please Like करें, अपने दोस्त का शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you भाई।